उसकी नज़रों में से एक कतरा भी कम मैं होण नहीं देंगा।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपका हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे चार बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें जूनियर एनटीआर और रामचरण की फिल्म ट्रिपल आर, थालापति विजय की फिल्म बीस्ट, यश की फिल्म KGF Chapter 2 और शाहिद कपूर की फिल्म जर्सी शामिल है। और आपको बताएंगे इन चारों फिल्मों का आज का कलेक्शन कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी आज box office पर बाजी और कौन बना आज इंडिया का 2022 का सबसे बड़ा किंग। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Collection Tag को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बेल आइकॉन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट इंडियन मूवीज के डेली box office की अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं जूनियर एनटीआर और रामचरण की फिल्म ट्रिपल आर के बारे में। आपको बता दें ट्रिपल आर फिल्म में आपको और भी कई मल्टी स्टार कास्ट नजर आए थे। वहीं इस फिल्म को डायरेक्ट किया था एस एस राजमौली ने। वहीं यह फिल्म 450 करोड़ रुपए के बड़े बजट में बनाई गई थी, जिस वजह से इस फिल्म को लेकर पूरे ऑल ओवर इंडिया के फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड थे और काफी बड़ी फिल्म होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक क्रिटिक्स ने 4.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से ट्रिपल आर फिल्म को लेकर काफी अच्छा क्रेज देखने को मिला। वो फिल्म ने अपने पहले दिन all over Indian box office के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए एक सौ छप्पन करोड़ रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ यह फिल्म अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड box office पर भी सारे रिकॉर्ड तोड़ने में कामयाब रही, क्योंकि यह फिल्म इंडिया की पहली फिल्म बनी जिसने अपने पहले दिन 200 करोड़ रुपए का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन करते हुए 223 करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। वहीं फिल्म का दूसरे दिन का इंडियन कलेक्शन भी काफी अच्छा रहा। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन all over Indian box office पर 124 करोड़ रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म का दूसरे दिन का world wide box office collection भी एक सौ बयासी करोड़ रुपए से ज्यादा रहा। लेकिन माना जा रहा था फिल्म के तीसरे दिन सैटरडे होने की वजह से फिल्म का कलेक्शन गिरेगा, लेकिन इसके बावजूद इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन भी काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन इंडियन box office पर 131 करोड़ रुपए कमाए, जिस वजह से यह फिल्म अपने तीसरे दिन वर्ल्ड वाइड box office पर भी काफी अच्छा प्रदर्शन करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन वर्ल्ड वाइड box office पर एक सौ बानवे करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। लेकिन अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल box office collection की बात करें तो यह फिल्म अपने पहले हफ्ते इंडियन box office पर जहां 560 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म का पहले का world wide box office collection 710 crore रुपए से भी ज्यादा रहा। और इस फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज आज 31 दिन से ज्यादा हो चुके हैं। और रिपोर्ट्स के मुताबिक ट्रिपल आर फिल्म अपने इकतीसवें दिन यानी आज इंडियन box office पर तिरानवे लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे इस फिल्म का इकतीस दिनों का total Indian box office collection आठ सौ तिरसठ करोड़ रुपए से ज्यादा हो जाएगा। लेकिन यह film world wide box office के 2022 के सारे रिकॉर्ड तोड़कर 1123 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई कर लेगी, जिस वजह से यह film world wide box office पर 1100 करोड़ क्लब में शामिल हो जाएगी। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की दूसरी फिल्म बीस्ट के बारे में। आपको बता दें बीस्ट फिल्म में आपको थालापति विजय के साथ पूजा हेगड़े लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं इस फिल्म का बजट था 150 करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म की स्टोरी काफी कमजोर थी। लेकिन थालापति विजय की जबरदस्त फैन फॉलोइंग होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग 3.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म को लेकर थालापति विजय के फैंस में काफी अच्छा क्रेज देखने को मिला। और फिल्म ने अपने पहले दिन all over Indian box office पर रिलीज होते ही तिरपन करोड़ रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जिस वजह से इस फिल्म का दूसरे दिन का भी box office collection उम्मीद के मुताबिक काफी अच्छा रहा और फिल्म ने अपने दूसरे दिन काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए इकतालीस करोड़ रुपए कमाए। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन माना जा रहा था फिल्म अपने तीसरे दिन दम तोड़ देगी, लेकिन इसके बावजूद फिल्म ने अपने तीसरे दिन भी box office पर काफी अच्छी पकड़ बनाते हुए अड़तीस करोड़ रुपए से भी ज्यादा का कलेक्शन किया। वहीं अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो यह फिल्म अपने पहले हफ्ते जहां एक सौ अस्सी करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए आज दस दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक थलापति विजय की फिल्म बीस्ट अपने दसवें दिन यानी आज दो करोड़ पचास लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे इस फिल्म का अभी तक का दस दिनों का total Indian box office collection दो सौ दस करोड़ पचास लाख रुपए हो जाएगा। लेकिन अगर इस फिल्म को ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर होना है तो कम से कम life time Indian box office पर तीन सौ करोड़ रुपए की कमाई करनी होगी। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड थ्री फिल्म और दो हज़ार बाईस की सबसे बड़ी फिल्म KGF Chapter 2 के बारे में। आपको बता दें KGF Chapter 2 फिल्म में आपको यश के साथ संजय दत्त और रवीना टंडन भी लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था सौ करोड़ रुपए, लेकिन प्रशांत नील के काफी जबरदस्त डायरेक्शन में बनने की वजह से यह फिल्म की स्टोरी से लेकर सभी स्टार कास्ट की परफॉर्मेंस पब्लिक और क्रिटिक्स को काफी ज्यादा पसंद आई और पब्लिक और क्रिटिक्स ने इस फिल्म को 4.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म को लेकर काफी अच्छा वर्ड ऑफ माउथ देखने को मिला। वो फिल्म ने अपने पहले दिन हिंदी box office के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए तिरपन करोड़ पंचानवे लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जिस वजह से यह फिल्म पहले दिन अपने all over Indian box office पर भी एक सौ चौंतीस करोड़ पचास लाख रुपए से ज्यादा का कलेक्शन करने में कामयाब रही। लेकिन फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में थोड़ी सी ड्रॉप देखी गई और फिल्म ने अपने दूसरे दिन हिंदी box office पर छियालीस करोड़ उनासी लाख रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म का दूसरे दिन का all over Indian box office collection भी एक सौ इक्कीस करोड़ रुपए के आसपास रहा। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से इस फिल्म का कलेक्शन फिर से बढ़ा और फिल्म ने अपने तीसरे दिन हिंदी box office पर काफी अच्छी ऑक्यूपेंसी पाते हुए बयालीस करोड़ नब्बे लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया, जिस वजह से फिल्म का तीसरे दिन का ऑल ओवर इंडियन संडे का कलेक्शन भी एक सौ तीस करोड़ रुपए से ज्यादा रहा। लेकिन अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल box office collection की बात करें तो KGF Chapter 2 फिल्म अपने पहले हफ्ते हिंदी box office पर जहां दो सौ पचपन करोड़ दस लाख रुपए से भी ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म का पहले हफ्ते का सात दिनों का all over Indian box office collection छह सौ सत्रह करोड़ रुपए से ज्यादा रहा, जिस वजह से यह फिल्म इंडिया की भी पहली फिल्म बनी जो अपने पहले हफ्ते ही छह सौ करोड़ क्लब में शामिल होने में कामयाब रही। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल box office collection की बात करें तो KGF Chapter 2 फिल्म को अभी तक हिंदी box office से लेकर all over Indian box office पर रिलीज आज लगभग नौ दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक KGF Chapter 2 फिल्म आज काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए हिंदी box office पर ग्यारह करोड़ तीस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही। वहीं फिल्म का आज का all over Indian box office collection भी सत्रह करोड़ रुपए के आसपास रहने की उम्मीद है, जिस वजह से KGF Chapter 2 फिल्म का अभी तक का total Hindi box office collection जहां दो सौ अस्सी करोड़ तिरानवे लाख रुपए हो जाएगा और यह फिल्म जल्द ही हिंदी box office पर तीन सौ करोड़ क्लब में भी शामिल हो जाएगी। लेकिन यह film all over Indian box office के सारे रिकॉर्ड तोड़कर छह सौ बासठ करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रहेगी। और यश के फैंस जानना चाहते हैं यह फिल्म अभी तक वर्ल्ड वाइड box office पर कितने करोड़ रुपए की कमाई की, तो दोस्तों आपको बता दें KGF Chapter 2 फिल्म अभी तक वर्ल्ड वाइड box office पर आठ सौ दस करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई करने में कामयाब रही, जिस वजह से यह film world wide box office पर आठ सौ करोड़ क्लब में शामिल हो गई। और उम्मीद है यह फिल्म अपने आने वाले दिनों में भी काफी अच्छी कमाई करेगी और हो सकता है यह film life time box office पर बारह सौ से पंद्रह सौ करोड़ रुपए की भी वर्ल्ड वाइड कमाई करे। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की आखिरी फिल्म जर्सी के बारे में। आपको बता दें जर्सी फिल्म में आपको शाहिद कपूर के साथ और भी कई स्टार कास्ट नजर आए थे। वहीं यह फिल्म साउथ की फिल्म जर्सी की रीमेक थी। इसी के साथ इस फिल्म का बजट था साठ करोड़ रुपए। लेकिन इस फिल्म को all over Indian box office यानी हिंदी box office पर काफी अच्छी स्क्रीन मिली और शाहिद कपूर की काफी अच्छी फैन फॉलोइंग होने की वजह से इस फिल्म को हिंदी box office पर इक्कीस सौ से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया गया। लेकिन अगर फिल्म के रिव्यू और कलेक्शन की बात करें तो फिल्म की स्टोरी काफी इमोशनल और काफी हार्ट टचिंग होने की वजह से यह फिल्म पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स को काफी ज्यादा पसंद आई और पब्लिक और क्रिटिक्स ने इस फिल्म को फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से माना जा रहा है जर्सी फिल्म को लेकर काफी अच्छा वर्ड ऑफ माउथ रहेगा। और अभी तक की रिपोर्ट के मुताबिक जर्सी फिल्म अपने पहले दिन यानी आज हिंदी box office पर छह करोड़ तीस लाख रुपए के आसपास ओपनिंग करेगी। लेकिन शाम के शो में ऑक्यूपेंसी बढ़ने की उम्मीद है, जिस वजह से इस फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन सात करोड़ पचास लाख रुपए के आसपास रह सकता है। और उम्मीद है फिल्म के अच्छे वर्ड ऑफ माउथ होने की वजह से फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में तीस से चालीस परसेंट की ग्रोथ देखने को भी मिले। तो दोस्तों आज के कलेक्शन के मामले में तो यश की फिल्म KGF Chapter 2 ने मारी बाजी, जिस वजह से यश बने इंडिया के box office के सबसे बड़े किंग। लेकिन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में जूनियर एनटीआर और रामचरण की फिल्म ट्रिपल आर ने मारी बाजी, जिस वजह से दो हज़ार बाईस की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म बनी ट्रिपल आर और जूनियर एनटीआर और रामचरण बने दो हज़ार बाईस के सबसे बड़े box office सुपरस्टार। वहीं दूसरे नंबर पर रही यश की फिल्म KGF Chapter 2, तीसरे नंबर पर रही थालापति विजय की फिल्म बीस्ट और चौथे नंबर पर रही शाहिद कपूर की फिल्म जर्सी। लेकिन अगर आपने इन चारों फिल्मों को देखा है तो आपको इन चारों फिल्मों में से कौन सी फिल्म की स्टोरी सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन चारों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप? शाहिद कपूर की फिल्म जर्सी को, जूनियर एनटीआर और रामचरण की फिल्म ट्रिपल आर को, थालापति विजय की फिल्म बीस्ट को या फिर यश की फिल्म KGF Chapter 2 को? आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बता रहे हो। हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और जाते जाते आपके और हमारे चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट इंडियन मूवीज के डेली box office के अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले।